नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक सब्सक्राइबर ने मेरे लास्ट वीडियो में मैंने CPGRAMS के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए थे, तो उस पर उन्होंने कहा सर कि आप एक वीडियो बनाइए कि हम CPGRAMS में 2024 में कैसे कंप्लेन करें। तो दोस्तों मैं आज आपको CPGRAMS में 2024 में कैसे कंप्लीट करते हैं कंप्लीट वीडियो बताऊंगा। लेकिन उसके पहले आपको दोस्तों एक दो चीज़ें मैं पहले क्लियर कर देना चाहता हूं कि आप कंप्लेन करने से पहले आपने अगर पुराना वीडियो देखा है तो आप जानते हैं, लेकिन उसको रिमाइंड करके एक बार पहले वीडियो देख लीजिएगा, फिर उसको आप कंप्लेन कीजिएगा। क्यों क्या होता है, आप CPGRAMS में तो कंप्लेन कर देते हैं, लेकिन आप ये नहीं देखते कि आपने किस चीज़ के लिए कंप्लेन कर रहे हैं। आप किसी की डेट ऑफ बर्थ मिसमैच है या किसी का पीपीओ में नाम गलत है तो आप डिस्चार्ज बुक की कॉपी रखिए। आप पहले ये देखिए कि आपके रिकॉर्ड में वो डाटा सही होना चाहिए, जब भी आप CPGRAMS में कंप्लेन कीजिए, नहीं तो आपके CPGRAMS में कंप्लेन करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। चलिए दोस्तों मैं आपको मोबाइल स्क्रीन में ले चलता हूँ। ज़्यादातर लोग मोबाइल स्क्रीन का ही यूज करते हैं। मैं मोबाइल स्क्रीन में 2024 में CPGRAMS में कैसे grievance डालें वो आपको डाल के दिखाता हूँ। चलिए दोस्तों मोबाइल स्क्रीन में चलते हैं। अब दोस्तों मोबाइल में आप सबसे पहले CPGRAMS डायल करेंगे और लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल देंगे अपना, तो आपके पास ये portal खुल जाएगा। मैंने इसको हिंदी में कर रखा है जो आपको अच्छे समझ में आए। अब इस पर दो चीज़ें, एक लोक शिकायत है और एक पेंशन शिकायत है। तो दोस्तों आपका अगर पेंशन का मैटर है तो आप पेंशन शिकायत पे जाएंगे और तो ये आपको एक रीडायरेक्ट कर देगा department of pension welfare वाले में। इसको जैसे ही ओके करेंगे तो दोस्तों यहाँ CPGRAMS का ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ थर्ड लाइन पे क्लिक करेंगे तो फर्स्ट में दिख रहा है दोस्तों लॉज your grievance. अब इस पर क्लिक करेंगे। अब अब दोस्तों ये नया पूरा फॉर्म खुल गया, मैं इसलिए जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। टाइप ऑफ पेंशन, इसमें दोस्तों अलग अलग दिया है, सिविल के हैं, रेलवे के हैं, पोस्ट ऑफिस के हैं, टेलीकॉम के हैं या डिफेंस के हैं। तो आप डिफेंस के हैं तो डिफेंस सिलेक्शन कर लेंगे। ये देखिए अब दोस्तों इसके नीचे आ जाता है मिनिस्ट्री department फ्रॉम रिटायर्ड। अब दोस्तों ये ऑप्शंस आ जाते हैं। तो इसमें देखिए दोस्तों फर्स्ट में department ऑफ डिफेंस, और आप इसमें डिफेंस क्लिक नहीं करना, आपको ये ध्यान रखना है क्योंकि आप एक्स सर्विस मैन हैं, तो इसलिए department of ex serviceman welfare D D E S W इसको सिलेक्शन करना है। अब इसके बाद दोस्तों नीचे ऑप्शन आ जाएगा कि आप किस में सर्विस करते थे, आर्मी में तो आर्मी, नेवी में नेवी, एयरफोर्स में तो एयरफोर्स। इन तीनों में से आप जिसमें भी हैं वो करेंगे। अब ये grievance पैटर्न आपको जो grievance डाल रहे हैं पेंशन डिसबर्सी बैंक के या department of ministry के लिए, तो आप मिनिस्ट्री को देंगे क्योंकि आप departmental of ex serviceman के अंदर आते हैं। अब grievance कैटेगरी, अब दोस्तों इस पर छः सात ऑप्शंस लिखे हुए हैं, आप ये देख लीजिए कि नॉन पेमेंट ऑफ एरियल, तो मैंने इसका पूरा स्क्रीनशॉट लेके आपको दिखाया है।
देखिए फर्स्ट में है आपको अगर एरियर नहीं मिला है फैमिली पेंशन का रिटायरमेंट के बाद। सेकंड लिखा है अदर सर्विस रिलेटेड इशू जो एम एस ए पी का था, अगर आपकी ई सी एस एस की कोई समस्या है तो आप उसको करेंगे। P S A one C P C issue है। दोस्तों मैंने ये पूरा विस्तार से आपको एक एक बता दे रहा हूँ, ये बहुत ऑप्शंस होते हैं, आप अपना देख लीजिए। जैसे अब लिखा है non payment of D A D R, D A D R की आपकी कोई प्रॉब्लम है या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पेंशन की कोई प्रॉब्लम थी उसमें कर सकते हैं दोस्तों। अब लिखा है क्वालिफाइंग सर्विस करके आए हैं तो आपको कुछ पैसा नहीं मिला है, और एक्सटेंशन पेंशन स्कीम के अंतर्गत होता है दोस्तों। आपके अगर कोई डेथ हो गया है तो आपकी पेंशन स्टार्ट नहीं हुई है तो ये option delay in starting pension में करेंगे। फिर डिले फैमिली पेंशन का है, फिर बच्चों का है, या अदर मेंबर का आपने पेंशन के लिए दिया है। और ऐसी दोस्तों और भी ऑप्शंस हैं, ऐसा नहीं है। जैसे आपकी अब कम्यूटेशन की प्रॉब्लम है तो इशू ऑफ कम्यूटेशन पीरियड, अब आपको एडिशनल पेंशन नहीं मिली जो अस्सी साल के ऊपर वाली है, आप इसमें क्लिक करेंगे। Non issue of pension family pension का है, इसी ऑप्शन दिया है। तो आप ये दोस्तों पूरा पढ़ सकते हैं और मैंने इसलिए स्क्रीनशॉट लगा दिया साइड में, तो आप ये देख लीजिए कि आपका जो ऑप्शन है, आपको जो परेशानी है कि आपका नहीं आया है, आप उस पर क्लिक कीजिए। तो आप ये क्लिक जैसे ही करेंगे, आपकी प्रॉब्लम थी हमारी date of birth correction of name लिखा ना एक्सपेंस वेलफेयर में कि हमारी correction of date of birth की थी, ये correction of PPO name date of birth address. अब यहाँ पीपीओ नंबर डालेंगे। अगर दोस्तों आप स्पर्श में माइग्रेशन हो गए हैं तो आप स्पर्श का पीपीओ डालिए, नहीं तो आप अपना ई पीपीओ डाल सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। हाँ, आप ये देखते रहेंगे मैं हर जगह one two three four five six eight ही लिख रहा हूँ, तो वो सिर्फ नंबर्स के तौर पर है दोस्तों, आपको समझाने के लिए है। मैंने ऑलरेडी एक कंप्लेन कर रखी है और अपना मेल फीमेल चुनने के बाद नाम अपना डाल देंगे, जो भी आपका नाम पीपीओ में है। और इसके बाद दोस्तों अगर आप खुद कंप्लेन कर रहे हैं तो यस करेंगे, अगर आप दूसरे से करा रहे हैं, पेंशन होल्डर नहीं है, दूसरा आपकी कंप्लेन कर रहा है, तो वो यहाँ नो करेगा। अब सेलेक्ट पेंशन एज में दोस्तों यहाँ एक है अस्सी से ऊपर, एक अस्सी से नीचे, तो आप अगर अस्सी से नीचे तो बिलो अस्सी। अब दोस्तों आपने एक चीज़ गौर की कि ये आपको ये मोबाइल नंबर मांग रहा है, तो आप कंफ्यूज होंगे कि हमारा मोबाइल नंबर क्यों देना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका जो मोबाइल नंबर होता है, ईमेल आईडी होती है और एड्रेस होता है, ये गिवननेस इसलिए मांगा जाता है कि आपको रिप्लाई कर सकते हैं। आप साइड में स्क्रीन में ये देखिए दोस्तों, आपको स्पर्श रिप्लाई भी करता है। आप अगर गिवननेस डालते भी हैं तो, क्योंकि गिवननेस डायरेक्ट स्पर्श portal में जाता है तो वहाँ से आपका नाम, एड्रेस और फ़ोन नंबर सब लिखा रहता है, तो क्या वो एड्रेस ढूंढने में दिक्कत नहीं जाती। अब नीचे दोस्तों आप स्टेट सिलेक्शन कर लेंगे, तो मैं एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए एमपी डाल दे रहा हूँ, मध्य प्रदेश, तो मैंने यहाँ मध्य प्रदेश स्टेट चूज़ कर लिया।
उसके बाद अब मध्य प्रदेश का है तो मैं जिस डिस्ट्रिक्ट का हूँ तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट का पिन कोड नंबर डाल लीजिए। तो आप अपना जो डिस्ट्रिक्ट का है पिन कोड, ये एड्रेस इसलिए बोला जाता है दोस्तों कि आप एड्रेस लिखेंगे तो आपको फ़ायदा रहता है। अब आप अपना आर्मी नंबर डाल लीजिए। हाँ, अगर आप फैमिली पेंशन ले रहे हैं जैसे, तो आप अपने हस्बैंड का पीपीओ में देखिए वहाँ आर्मी नंबर लिखा होगा, तो वो आप अपना आर्मी नंबर डाल दीजिए। क्या है, आर्मी नंबर डालने से वो डायरेक्ट वो पीसीडीए की साइट खोलते हैं और आपका आर्मी नंबर डालने से आपका पूरा पर्टिकुलर्स आ जाता है। और रैंक और रिकॉर्ड ऑफिस, तो जो आपके हस्बैंड सर्विस कर रहे थे, तो जैसे सिपाही थे, अगर एएससी में सर्विस कर रहे थे तो आप एएससी डाल दीजिए, एओसी में कर रहे तो एओसी डाल दीजिए जिसमें है। तो क्या वो पार्टिकुलर्स खोलने से उनको, देखिए आप जब जानकारी देंगे तो वो जल्दी काम होता है। तो यहाँ पे एएससी रिकॉर्ड डाल दीजिए। बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है दोस्तों कि आप ये सोचें कि हम grievance कैसे डालेंगे। अब टाइप ऑफ पेंशन में तो रिटायरमेंट के बाद दोस्तों इसमें चार ऑप्शंस आते हैं, रिटायरमेंट ही है, सर्विस पेंशन है, फैमिली पेंशन है। आप जो भी हैं, जैसे हम एक फैमिली पेंशन में कर रहे थे तो हम यहाँ पे फैमिली पेंशन डाल देंगे। सुपीरियर पेंशन दोस्तों वो होता है जो समय से पहले जिनको वृद्धि करके रिटायर्ड कर दिया जाता है। अब जिस बैंक में पेंशन आती है, अब दोस्तों अभी आप अगर माइग्रेशन हो गए तो ये मत सोचिए कि आपकी स्पर्श में पेंशन आ रही है, आप बैंक से ही पेंशन ले रहे हैं। अब यहाँ पे आप अपना बैंक अकाउंट नंबर डाल दीजिए जो भी आप पेंशन लेते हैं, क्योंकि स्पर्श से पेंशन आ रही है लेकिन बैंक ही क्रेडिट कर रहा है ना। अब उस बैंक का आपको आईएफएससी कोड डालना होगा। क्यों दोस्तों ये सब इसलिए डाला जाता है कि कहीं आपको कुछ एरिया रिलीज होना हुआ तो उनके पास डिटेल हुई तो स्पर्श मैच करके आपका एरिया वगैरह रिलीज कर देता है। अब दोस्तों आपको लिखना है कि प्रॉब्लम क्या थी, तो जैसे अब हमारी प्रॉब्लम थी कि हमारा नाम इसमें इसमें था, तो हम बहुत ही सिंपल साधारण लिखेंगे, sir my PPO number is, जो भी है आप यहाँ अपना पीपीओ नंबर लिख लीजिए, अगर पीपीओ है नहीं तो स्पर्श का लिख दीजिए। My date of birth in mismatch, क्योंकि आपकी डेट ऑफ बर्थ मिसमैच थी बाय माय डॉक्यूमेंट। अब आप, आपको जो प्रॉब्लम है, जैसे आपका रिलेटेड नहीं हुआ है सेवन सी पी सी का या कोई और प्रॉब्लम है, तो आप लिख सकते हैं। मैं एक एग्जांपल के तौर पर बता रहा है कि मैंने डेट ऑफ बर्थ का फॉर्मेट था, जो डेट ऑफ बर्थ कैसे लिखनी है वो मैं बता रहा हूँ। तो आपने इसमें देख लीजिए कि डेट ऑफ बर्थ इनकी एक एक उन्नीस सौ साठ एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, और पीपीओ में जो अभी सर्वर ऑटोमेटिक लिया है एक एक तीन हज़ार एक है। तो आप ये ध्यान रखिए कि जो आपको प्रॉब्लम है आप वो लिखिए, और इसको लिखने के बाद डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो जैसे आपका पीपीओ का है तो पीपीओ अपलोड कर दीजिए, आपको एरिया नहीं मिला है तो सर्कुलर का ऑर्डर कर दीजिए, जो प्रॉब्लम थी। और यहाँ सबमिटेड बटन आएगा तो आपने जो अपलोड करना है वो क्लिक करके यहाँ से आप अपलोड कर देंगे।
तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो फाइल अपलोड करना है तो फाइल वही अपलोड करना है जो आपको जिस कंसर्ट से था। और लास्ट में आएगा दोस्तों आपका ये सिक्योरिटी कोड जो ये लिखा हुआ है, ये आप फिलअप कर दीजिए। सिक्योरिटी कोड जैसे लिखा है C five C seven F six, लेकिन ये आपको याद रखना है कि जैसे ये सिक्योरिटी कोड लिखा है वैसा ही लिखना है। और नीचे आएंगे दोस्तों तो आपको ये देखिए सबमिटेड पे आ जाएगा कि जो आपने दिया है पूरा वो आपका सही है, आपके नॉलेज में है। और जैसे ही सबमिटेड करेंगे दोस्तों वैसे आपको CPGRAMS से मैसेज आ जाता है, your given registration number मिल जाता है, आप इसको टैग कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मैंने एक CPGRAM में कंप्लेन करने का तरीका बता दिया। हाँ दोस्तों, आपको कंप्लेन जब ही करना है कि जब आपको नहीं मिला हो या क्लियर हो, तभी आप कंप्लेन कीजिए। हाँ, मैंने इसमें किसी पार्टिकुलर्स का नाम नहीं लिखा है, इसलिए आप अपना ही पूरा बायोडाटा भरिए और आराम से वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। आपको अगर कंफ्यूजन है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट्स कीजिए, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।